मैं हूं Irshad Ali, welcome to Target Sarkari Naukri. जूनियर शिक्षक भर्ती की तैयारी में आज हम डिस्कस करेंगे सफलता प्रैक्टिस सेट नंबर दो को, जिसमें शामिल होंगे सामान्य अध्ययन के 50 बेहतरीन क्वेश्चंस। इससे पहला प्रैक्टिस सेट जो सफलता प्रैक्टिस सेट नंबर वन था, उस पर आपका रिस्पांस अच्छा था, इसलिए अब इस सीरीज को हम कंटिन्यू करेंगे। इस वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए और इसको शेयर भी कर दीजिएगा। सफलता प्रैक्टिस सेट का एक एक प्रश्न अपने आप में कई सारे तथ्य, कई सारी जानकारी को समेटे हुए है, जो आपकी तैयारी में चार चांद लगाएंगे। आइए शुरुआत करते हैं। इस प्रैक्टिस सेट की शुरुआत हम करंट अफेयर के प्रश्नों से करेंगे। पहला सवाल देखिए आज का सवाल नंबर पहला आज का इस तरह से है कुछ। निम्नलिखित में से किसे केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के कॉमन उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? जम्मू कश्मीर राज्य के दो यूनियन टेरिटरीज में बट जाने के बाद में इन दोनों का हाईकोर्ट कॉमन है, एक ही है दोनों का हाईकोर्ट। उस कॉमन हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस अभी कौन नियुक्त किए गए हैं ये आपको बताना है। बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है। साल 2019 में जम्मू कश्मीर राज्य को एक कानून के तहत दो यूनियन टेरिटरीज यानी दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित कर दिया गया। इस कानून का नाम था जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019, जो कि जम्मू कश्मीर जो पहले राज्य हुआ करता था, इस राज्य को अब दो केंद्र शासित प्रदेश, जिसमें एक का नाम जम्मू और कश्मीर है, दूसरी यूनियन टेरिटरी यानी दूसरे केंद्र शासित प्रदेश का नाम अब लद्दाख हो गया है। और इसका विभाजन इन दोनों यूटीज को जो है 31 अक्टूबर 2019 से लागू कर दिया है इस अधिनियम को। इस बिल के साथ कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स भी हैं, ये भी याद रख सकते हैं आप। 5 अगस्त 2019 को भारत के गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा जम्मू कश्मीर पुनर्गठन बिल या अधिनियम को जो है इसको राज्यसभा में पेश किया गया। 6 अगस्त को लोकसभा में इसको प्रस्तुत किया गया। दोनों ही दिन पर ये अलग-अलग पारित भी हो गए और 9 अगस्त को इसको 9 अगस्त 2019 को भारत के राष्ट्रपति के पास स्वीकृति के लिए भेजा, वहां से भी ये स्वीकृति मिल गई और 31 अक्टूबर 2019 से जम्मू कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम को लागू कर दिया गया, जिसके तहत जम्मू कश्मीर अब जो है दो यूनियन टेरिटरीज में बढ़ चुका है। यानी जम्मू कश्मीर का राज्य का दर्जा अब खत्म, दो यूनियन टेरिटरीज अब हैं, जम्मू कश्मीर और लद्दाख। और दोनों ही केंद्र शासित प्रदेशों के लिए लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी उपराज्यपालों की नियुक्ति की गई। तो दोनों को याद रखना है, जम्मू और कश्मीर के जो उपराज्यपाल हैं वो हैं वर्तमान में मनोज सिन्हा, और लद्दाख के जो उपराज्यपाल यानी लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं वो हैं आर के माथुर यानी राधाकृष्ण, राधाकृष्ण माथुर। इन दोनों ही यूनियन टेरिटरीज के लिए एक कॉमन हाई कोर्ट भी है, एक कॉमन उच्च न्यायालय है जिसका नाम है जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट। जो जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट है ये श्रीनगर में है और अब ये जम्मू कश्मीर और लद्दाख इन दोनों यूनियन टेरिटरीज का कॉमन, कॉमन हाई कोर्ट है, जिसके मुख्य न्यायाधीश अभी कौन है वर्तमान में? पंकज मित्तल। ये भी याद रख सकते हैं कि साल 1928 में स्थापना हुई थी जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय की, जिसके प्रथम चीफ जस्टिस बनाए गए थे लाला कंवर सिंह, और वर्तमान में इसके चीफ जस्टिस हैं मुख्य न्यायाधीश 2021 में कौन है? पंकज मित्तल। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। चलिए इस सवाल का आंसर ऑप्शन सी रहेगा बिल्कुल ठीक।
अब आप ये सोच रहे होंगे कि इन दो यूनियन टेरिटरीज के लिए, दो राज्यों के लिए एक सिंगल सुप्रीम को, सॉरी, एक सिंगल हाई कोर्ट कहाँ होता है? अगर आपने भारत के संविधान में आर्टिकल नंबर 214 को पढ़ा हो तो उसमें लिखा हुआ है प्रत्येक राज्य का एक उच्च न्यायालय होगा, यानी हर राज्य के लिए एक हाई कोर्ट होगा और दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक ही हाई कोर्ट हो सकता है। सवाल बनेगा भी वर्तमान में भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय, कितने हाई कोर्ट्स हैं, ये भी ऐड कर लीजिए अपनी जानकारी में, ये आपको पहले ही पता होगा। भारत में एक सर्वोच्च न्यायालय है, सुप्रीम कोर्ट है, यानी भारत में इससे बड़ा कोई कोर्ट नहीं है, जो कि कहां पर है? दिल्ली में। और इसके मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इस भारत के सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो कहलाते हैं भारत के मुख्य न्यायाधीश, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया या सीजेआई ऑफ इंडिया, सीजेआई। तो ये है कौन? शरद अरविंद बोबड़े, जो भारत के सुप्रीम कोर्ट के सैंतालीसवें सीजेआई हैं, वर्तमान में हैं ये 2021 में, 2019 में बने थे। अब आपको बताना है भारत में उच्च न्यायालयों की संख्या, number of high courts in India कितनी है वर्तमान में। वर्तमान में हमारे देश में अगर हम बात करें हाई कोर्ट्स की संख्या है 25, 25 हाई कोर्ट्स हैं। ये भी याद रखिएगा भारत का 25वां twenty fifth high court of India कौन है? अमरावती हाई कोर्ट। किसका है ये, कौन सी स्टेट का है? आंध्र प्रदेश का है, जिसको 1 जनवरी, याद रखिएगा ये भी इंपॉर्टेंट है, 1 जनवरी 2019 से इनका ज्यूरिडिक्शन भी शुरू हो गया। क्योंकि जब आंध्र प्रदेश राज्य को दो अलग-अलग राज्यों में डिवाइड किया गया था, एक आंध्र प्रदेश खुद और दूसरा तेलंगाना। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के लिए, दोनों के लिए पहले एक कॉमन हाई कोर्ट हुआ करता था जिसका नाम था हैदराबाद हाई कोर्ट। अब हैदराबाद हाई कोर्ट तेलंगाना का, तेलंगाना राज्य के लिए है और अमरावती जो है ये आंध्र प्रदेश राज्य के लिए है। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए, chief justice of Andhra Pradesh high court, Andhra Pradesh का हाई कोर्ट कहां पर है? ये भी याद रखिएगा, आंध्र प्रदेश की जो राजधानी है अब अमरावती है। आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती है और यहीं पर बनाया गया है आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट जिसका नाम है अमरावती हाई कोर्ट। और इसके, इसके वर्तमान अगर आप बात करें आंध्र प्रदेश के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन है? अरूप कुमार गोस्वामी। अरूप गो, अरूप कुमार गोस्वामी ये अभी जनवरी 2021 में अपॉइंट किए गए, नए बनाए हैं। और राज्यपाल कौन है इसके? विश्वभूषण हरिचंदन राज्यपाल हैं किसके? आंध्र प्रदेश के। चलिए सवाल नंबर नेक्स्ट देखेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में नेशनल मेट्रोलॉजिकल कॉन्क्लेव 2021 का उद्घाटन किया। यह सम्मेलन सीएसआईआर राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला, सीएसआईआर का फुल फॉर्म क्या है? Council of scientific and industrial research. इसकी जो राष्ट्रीय भौतिक प्रयोगशाला है यानी नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी है दिल्ली में, इसने अपने कौन से स्थापना वर्ष को चिन्हित करने के लिए किया है ऐसा? तो ये था इसका 75 पिछहत्तरवां स्थापना दिवस। ऑप्शन डी सही रहेगा, सॉरी सी ऑप्शन।
ऑप्शन डी है, लेकिन सी प्लेस पर है, लेकिन ये जो है 75 यहाँ आंसर होगा। पिछहत्तरवें स्थापना वर्ष को चिन्हित करने के लिए किया गया है ये कॉन्क्लेव। सवाल नंबर अगला, हाल ही में किस देश के द्वारा पाकिस्तानी प्रवासी महिला कल्याण के लिए Malala Yusuf scholarship, Malala Yousafzai scholarship act पारित किया गया है? अच्छा सवाल इंपॉर्टेंट है। तो ये देश है अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका यूएस ने जो है पाकिस्तानी प्रवासी महिला कल्याण कल्याण के लिए मलाला यूसुफ जई स्कॉलरशिप एक्ट को पारित किया है, ऑप्शन सी। सवाल नंबर अगला देखेंगे, भारतीय सेना ने हाल ही में पैंगोंग लेक या पैंगोंग झील में पूरी तरह से सशस्त्र स्वदेशी नौकाओं को तैनात करने की योजना तैयार की है। ये झील कहाँ पर स्थित है? पैंगोंग, जो पैंगोंग लेक है इसकी लोकेशन है लद्दाख में, लद्दाख यूनियन टेरिटरीज में आती है ये। सवाल नंबर अगला है, भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण एफएसएसएआई ने तेल, ऑयल एंड फैट में जो ट्रांस ट्रांस फैटी एसिड होते हैं टीएफए, इनकी मात्रा को साल 2021 तक के लिए कितना रखना सीमित कर दिया गया है? तो इस सवाल की हम अगर हम बात करें, इसका एफएसएसएआई का full form the food safety and standards authority of India, New Delhi में है ये संस्था, और इसने साल 2021 के लिए जो ऑयल एंड फैट्स हैं, यानी जो तेल और वसा में शामिल होता है एक एसिड ट्रांस फैटी एसिड, इसको साल 2021 में तीन परसेंट तक सीमित किया है और साल 2022 के लिए दो परसेंट। अभी ऑप्शन में यहाँ किसके लिए पूछा है, 2021 के लिए, तो आंसर हो जाएगा थ्री परसेंट, ऑप्शन सी। सवाल नंबर नेक्स्ट रहेगा, अंटार्कटिका के लिए वैज्ञानिक अभियान को 5 जनवरी 2021 को रवाना किया गया था। कौन से नंबर का वो अभियान है इस वक्त जो भेजा गया है अंटार्कटिका में? अंटार्कटिका की हम बात कर रहे हैं, एक्चुअली ये श्वेत महाद्वीप है, इस पर सिर्फ बर्फ ही बर्फ है और यहाँ पर कोई व्यक्ति, यहाँ पर कोई जन मतलब लोग नहीं रहते हैं इस पर, इसको निर्जन महाद्वीप भी कहते हैं। लेकिन बहुत सारे देश हैं ऐसे हैं जो बड़े-बड़े देश हैं और उन देशों के जो है कुछ रिसर्चर, कुछ वैज्ञानिक लोग जो है यहाँ रहते हैं अंटार्कटिका पर। आप कहेंगे कैसे रहते हैं? यहाँ पर कुछ देशों ने सेंटर्स बनाए हुए हैं, अपने रिसर्च सेंटर, अनुसंधान केंद्र बनाए हुए हैं। तो भारत के, हमारे देश के भी अनुसंधान केंद्र है अंटार्कटिका में बने हुए। तो शुरुआत में अगर हम बात करोगे, बात करेंगे अंटार्कटिका में भारत के कौन-कौन से अनुसंधान केंद्र है, तो भारत ने सबसे पहला रिसर्च सेंटर जो कि अंटार्कटिका में बनाया था उसका नाम था दक्षिण गंगोत्री। प्रश्न ऐसे पूछता परीक्षा में कि इनमें से दक्षिण गंगोत्री क्या है, तो ये क्या है, भारत का एक अनुसंधान केंद्र है, एक रिसर्च सेंटर है। कहां पर? अंटार्कटिका में है ये। तो इसको याद रखेंगे, first, first research centre of India in Antarctica 1984 में बनाया था।
तो पहला रिसर्च सेंटर, पहला रिसर्च स्टेशन कह लीजिए, ये दक्षिण गंगोत्री साल उन्नीस सौ चौरासी में बनाया गया भारत के द्वारा। दूसरा था मैत्री साल उन्नीस सौ नवासी में और तीसरा साल 2012 में, 2012 में भारती नाम का ये रिसर्च सेंटर अंटार्कटिका में भारत ने स्थापित किया था। तो ये तीन सेंटर हो गए। और भारत के अलग-अलग वर्ष हर साल जो है अंटार्कटिक में, अंटार्कटिका में बहुत सारे एक तरीके से साइंटिस्ट, वैज्ञानिक लोग भेजे जाते हैं जो भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम के दौरान के तहत भेजे जाते हैं। और इस कार्यक्रम को national centre for Antarctic and ocean research देखता है, अरेंजमेंट करता है इन सब के। 5 जनवरी 2021 की बात करेंगे तो भारत ने अंटार्कटिका के लिए 40वां वैज्ञानिक अभियान शुरू किया था। फोर्टीन्थ ये होगा 40वां वैज्ञानिक अभियान भेजा था भारत ने। इस अभियान को अगर हम बात करें गोवा, गोवा से रवाना किया गया था, जिसमें 43 लोग इस जहाज पर शामिल जहाज पर तैनात किए गए थे और ये 30 दिन का समय इसने लिया अंटार्कटिका में पहुँचने के लिए। 40 सदस्यों की टीम ये अब अगले महीने अप्रैल 2021 में ये भारत वापस लौट आएगी। ये याद रखिएगा, भारत ने जो ये रिसर्च सेंटर बनाया है इसमें दक्षिण गंगोत्री अब काम नहीं करता है, ये दोनों ही चालू हैं, मैत्री और भारती ही चालू हैं। और इससे पहले अगर हम शुरुआत की बात करें, भारत अंटार्कटिक कार्यक्रम की शुरुआत हुई थी साल उन्नीस सौ इक्यासी में शुरुआत हुई थी, जिसमें जब यहाँ से एस जेड कासिम के नेतृत्व में एक अभियान भेजा गया था सबसे पहला, जिसमें 21 वैज्ञानिक शामिल थे और सहकर्मचारी भी, पूरी टीम शामिल थी इसमें। तो अंटार्कटिका में भारतीय अंटार्कटिक कार्यक्रम ने अब तक जो है अंटार्कटिका में तीन स्थायी बेस स्टेशन बनाने का श्रेय हासिल किया है, जिसमें तीनों आपके सामने हैं और दो इसमें से भी चालू कंडीशन में है। नेक्स्ट की तरफ चलेंगे अब अपने सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, ब्लूमबर्ग, ब्लूमबर्ग बिलियनियर्स इंडेक्स 2021 के अकॉर्डिंग एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति कौन है? एशिया's रिचेस्ट पर्सन बताना है इस इंडेक्स के अकॉर्डिंग आपको। चलिए अगर हम इस ब्लूमबर्ग इंडेक्स की बात करें, ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स 2021 की, इसमें टॉप पोजीशन पर विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति इसके अकॉर्डिंग कौन है? जेफ बेजोस। जेफ बेजोस क्या है? ये अमेजॉन जो वेबसाइट है, सेलिंग प्रोडक्ट की वेबसाइट है, इसके सीईओ है, फाउंडर है इसके। सेकंड नंबर पर है Elon, Elon Musk, Elon Musk और ये स्पेस एक्स जो अमेरिका की एक एरोस्पेस कंपनी है, इसके फाउंडर हैं। तीसरे नंबर पर बिल गेट हैं, ये माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर हैं। और बारहवीं पोजीशन पर है मुकेश अंबानी, इसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज के मालिक। भारत के सबसे अमीर व्यक्ति होने के साथ साथ ये एशिया के भी सबसे अमीर व्यक्ति हैं इस बिलियनियर इंडेक्स के अकॉर्डिंग। आंसर इज डी. अगर आपसे पूछे इस बिलियनियर इंडेक्स में मुकेश अंबानी की रैंक क्या है तो ट्वेल्थ रैंक है इनकी इसमें, और इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
सवाल नंबर नेक्स्ट कुछ इस तरह से रहेगा। उस राज्य का नाम बताइए जिसने हाल ही में चाइल्ड केयर संस्थानों से बाहर निकलने वाले बाहर निकलने वाले और 18 वर्ष की आयु पूरी करने वाले लड़के और लड़कियों के लिए एक स्कीम शुरू की है, लॉन्च पैड स्कीम। ये किस स्टेट ने शुरू की है? यह एक्चुअली स्वरोजगार योजना है जो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई गई है। सवाल नंबर अगला देखिए, Mother Teresa Memorial Award for Social Justice 2020 का थीम क्या था? चलिए, Mother Mother Teresa Memorial Award for Social Justice 2020 का जो थीम रहा था वो है celebrating compassion in the times of Covid. याद रह जाएगा, कोविड के नाम पर है ये। शॉर्ट फॉर्म में इसको एम टी एम ए भी बोलते हैं, यानी मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड। सवाल नंबर अगला है, निम्नलिखित में से किसको प्रतिष्ठित तानसेन सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया? इस सवाल का आंसर हो जाएगा, देखिए ये कौन सा है इसका आंसर, जो पंडित सतीश व्यास जी हैं, इनको मिला है तानसेन सम्मान 2020। संतूर प्लेयर हैं ये, संतूर बजाते हैं, संतूर वादक हैं। पंडित सतीश व्यास को प्रदान किया गया है ये जो तानसेन सम्मान 2020 है। नेक्स्ट वन, सवाल नंबर अगला देखिए, डॉक्टर हर्षवर्धन को टीका और प्रतिरक्षा के लिए गठित वैश्विक गठबंधन जिसका नाम है जी ए वी आई गावी के बोर्ड का सदस्य नामित किया गया। गावी का मुख्यालय कहां पर स्थित है? इसका फुल फॉर्म पूछ सकता है आपसे, तो global alliance, global alliance for vaccine and immunisation, ये क्या है? जी ए वी आई गावी है। और इसका हेडक्वार्टर आपसे पूछता है ये कहां पर है? जिनेवा यानी स्विट्जरलैंड में है। और इसी के एक सदस्य के रूप में नामित, नामित किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन को। चलिए इस सवाल को देखिए, भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने हाल ही में किस स्थान पर मौसम विज्ञान केंद्र स्थापित किया है? तो हमारे union minister of earth and science हैं डॉक्टर हर्षवर्धन, इन्होंने जो है मेट्रोलॉजिकल सेंटर जिसे हम कह रहे हैं मौसम विज्ञान, इसकी स्थापना की है कहां पर? इसको याद रखेंगे, ये नया है, 29 दिसंबर 2020 में लद्दाख में, लद्दाख में भी कहां? लेह के अंदर। तो याद रखेंगे इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी कहां पर है? ये दिल्ली में है। नेक्स्ट है, भारत का पहला परागणकर्ता पार्क हाल ही में कहां पर खोला गया है? देखिए इंडियाज फर्स्ट पोलिनेटर पार्क जो है वो उत्तराखंड में खोला गया है। ऑप्शन डी सही आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सरकार ने हाल ही में के सिवान, के सिवान का कार्यकाल एक वर्ष का बढ़ा दिया है, 2022 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। ये किस संगठन के अध्यक्ष हैं? चलिए हम बात कर रहे थे किसकी? के सिवान की। तो जो इसरो है, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसके अध्यक्ष हैं के सिवान। इनका कार्यकाल एक साल बढ़ाने की मंजूरी दी गई है। तो इनका कार्यकाल अब 14 जनवरी 2022 तक हो गया है।
14 जनवरी 2022 तक इनका कार्यकाल रहेगा और ये इसरो के अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट देखिए, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण आईएफएससीए अंतर्राष्ट्रीय प्रतिभूति संगठन आईओसीओ का एक सहयोगी सदस्य बन गया है। आईओएससीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ये है International Organisation of Securities Commission, headquarter है मैड्रिड में, स्पेन में है। Steel Authority of India Limited यानी सेल के नए अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है? जो सेल है Steel Authority of India Limited, इसके नए अध्यक्ष के रूप में चुना गया है किसको? यह है शोभा मंडल को। सेल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली में। डीआरडीओ ने 1 जनवरी 2021 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? डीआरडीओ की बात करें, Defence Research and Development Organisation DRDO की स्थापना साल उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। इसको बोलते हैं हिंदी में रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। कहां पर है डीआरडीओ? दिल्ली में है। और इसके अभी मौजूदा चेयरमैन कौन है? ये हैं जी सतीश रेड्डी। तो साल उन्नीस सौ अट्ठावन में स्थापना हुई थी और रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने 1 जनवरी 2021 को अपना तिरसठवां सिक्सटी थर्ड, सिक्सटी थर्ड स्थापना दिवस मनाया। नेक्स्ट देखिए, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के वर्तमान प्रमुख का नाम। चलिए, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम United Nation Development Programme UNDP की स्थापना साल 1965 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क में और इसके वर्तमान जो हेड हैं वो कौन हैं? इसके प्रमुख हैं अचीम स्टेनर। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसको भारतीय निर्वाचन आयोग का उपचुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया है? ये कौन है? उमेश सिन्हा है। उमेश सिन्हा को भारतीय निर्वाचन आयोग में उपचुनाव आयुक्त के पद पर नियुक्त किया गया है। चलिए बात कर रहे हैं किसकी? भारतीय निर्वाचन आयोग की, इलेक्शन कमीशन की। तो इसमें एक होते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, एक होते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त, अभी कौन है वर्तमान में? सुनील अरोड़ा। और दो हैं इलेक्शन कमिश्नर यानी चुनाव आयुक्त, इसमें सुशील चंद्रा है और राजीव कुमार है। और जो भी नवनिर्वाचित नए चुने हैं ये, ये क्या है? डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर यानी उप चुनाव आयुक्त किसको बनाया गया? उमेश सिन्हा को। नेक्स्ट देखिए, किस सरकार ने तमिलनाडु राज्य की भाषा संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए तमिल अकादमी की स्थापना की? तो ये दिल्ली ने, दिल्ली ने किया है स्थापना ये तमिल अकादमी की। देखिए, भारत को कब तक आईयूसीएन समर्थित एशिया संरक्षित क्षेत्र साझेदारी ईपीएपी कहते हैं इसको, एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप का सह अध्यक्ष चुना गया है, कितने वर्षों के लिए? तो इसको याद रखिएगा, नवंबर 2023 तक, नवंबर 2023 तक भारत आईयूसीएन का जो समर्थित एशिया एपीएपी का सह अध्यक्ष चुना गया। इससे पहले कौन था? आ, इसके, इसके पहले दक्षिण कोरिया था यहाँ। नेक्स्ट देखिए, कर, कर्नल नरेंद्र बुल कुमार का हाल ही में निधन हुआ है। उन्होंने भारतीय सेना के निम्नलिखित में से किस ऑपरेशन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी? कौन सा ऑपरेशन था ये? ऑपरेशन मेघदूत। ऑपरेशन मेघदूत में इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये जो है सियाचिन ग्लेशियर को बचाया था पाकिस्तान के नापाक इरादों से, इसमें कर्नल नरेंद्र बुल ने। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसको ऑल इंडिया शतरंज, ऑल इंडिया शतरंज फेडरेशन का अध्यक्ष चुना गया है? देखिए, all India chess, all India chess federation के जो अध्यक्ष अभी चुने गए हैं वो हैं संजय कपूर। संजय कपूर को चुना गया है। सवाल नंबर नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित विकिरण कौन सी रेडिएशन के प्रकारों में से किसमें सबसे ज्यादा एनर्जी होती है? तो देखिए, जो रेडिएशन है इनमें अगर एनर्जी वाइज देखें तो सबसे ज़्यादा एनर्जी होती है एक्स रेज में, इसमें होती है मैक्सिमम। तो जो एनर्जी का क्रम है वो है एक्स रेज का सबसे ज़्यादा, उसके बाद अल्ट्रावायलेट रेडिएशन, उसके बाद विजिबल लाइट, उसके बाद इंफ्रारेड का। तो इसमें ऑप्शन बी सही होगा आपका। सवाल नंबर नेक्स्ट है, सूर्य पर ऊर्जा का जो निर्माण होता है, सूर्य में जो एनर्जी, इनॉर्मस एनर्जी जो दिखती रहती है, यह हमें मिलती है ये एनर्जी, ये किस प्रोसेस के थ्रू बनती है इसमें? तो सूर्य में जो क्रिया होती है, जो रिएक्शन होती है, वो नाभिक के संलयन बोलते हैं इसको, नाभिक के संलयन। जैसे हाइड्रोजन बम भी, हाइड्रोजन बम भी किसके सिद्धांत पर है? नाभिक के संलयन के प्रोसेस पर ही कार्य करता है। तो न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या होते हैं, जो हल्के नाभिक होते हैं, जो हल्के नाभिक होते हैं परस्पर फ्यूज होते हैं एक तरीके से, एक होकर के संयुक्त होकर के भारी तत्व की, भारी तत्व के नाभिक की रचना कर लेते हैं। तो ये ऑप्शन बी है। तो सूर्य का जो भाग है अधिकतम किससे बना हुआ है? हाइड्रोजन और हीलियम से बना हुआ है सूर्य का जो मैक्सिमम पार्ट है। एक कृत्रिम उपग्रह में, एक आर्टिफिशियल सैटेलाइट में जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, इसका मेन सोर्स क्या होता है? जो ये हमारा अर्थ है और अर्थ के चारों ओर जो सैटेलाइट्स हम अर्थ से बाहर भेजते हैं, जो कृत्रिम आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स होते हैं, जो किसी पर्पस के लिए भेजे गए होते हैं, तो इन पर जो है इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से मिलती है, इन पे इलेक्ट्रिसिटी कहाँ से आती है? तो इन पर आप देखोगे सैटेलाइट्स पर आपको नीले कलर के इस तरह के प्लेट्स नजर आते हैं, ये होते हैं सोलर, या इन्हीं को बोलते हैं हम सोलर सेल्स। तो जो सोलर सेल है इन पर माउंट कर दिए जाते हैं इन सैटेलाइट्स पर, इन सोलर सेल से ही जो है इन सैटेलाइट्स को ऊर्जा मिलती रहती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सौर सेलें। सोलर सेल बनाने में किसका उपयोग किया जाता है? आंसर होगा, इसका आंसर आप कर सकते हैं आसानी से।
सिलिकॉन। सिलिकॉन बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है इन सोलर सेल का निर्माण करने में। जर्मेनियम का भी यूज़ करते हैं, बट मैक्सिमम जो है सिलिकॉन ही है। सवाल अगला, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र, फ़र्स्ट एटॉमिक, भारत का first atomic centre, first atomic energy centre कौन सा है भारत का? इसको याद रखेंगे, भारत का पहला परमाणु ऊर्जा केंद्र है Tarapur atomic power station Mumbai, यानी महाराष्ट्र में है ये। ऑप्शन बी सही आंसर है इसका। नेक्स्ट है, बार्क के वर्तमान निदेशक कौन है? बार्क के वर्तमान निदेशक कौन है? तो ये है, देखिए बार्क की फुल फॉर्म पूछता है Bhabha atomic research centre, Mumbai में है इसका हेडक्वार्टर, महाराष्ट्र में। अजीत कुमार मोहंती इसके निदेशक हैं, तो इसको ऑप्शन में नहीं है, लेकिन आप याद रखेंगे यहाँ से। सवाल नंबर नेक्स्ट, अशोक के अधिकतर अभिलेख जो अशोक के इंस्क्रिप्शंस हैं वो किस लिपि में सबसे ज्यादा पाए गए हैं? चलिए, अशोक के जो अभिलेख हैं वो कई सारी भाषाओं में, सॉरी कई सारी लिपियों में लिखे गए थे, जिसमें खरोष्टी, ग्रीक, है ना, ब्राह्मी लिपि भी शामिल थी। लेकिन मैक्सिमम जो number of, maximum number of जो इंस्क्रिप्शंस हैं अशोक के, वो मिले हैं ब्राह्मी लिपि में। ऑप्शन डी, तो ब्राह्मी लिपि में मिले हैं ये। सवाल नंबर नेक्स्ट देखिए, विनय पिटक। विनय पिटक जो ग्रंथ है निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो विनय पट, विनय पिटक आप जानते हैं ये एक बौद्ध ग्रंथ है। बौद्ध धर्म के तीन ग्रंथ लिखे गए थे, कौन कौन से हैं? तो बौद्ध धर्म में जो है तीन पिटक लिखे गए हैं, सूत्र पिटक, तीन ग्रंथ हैं धर्म ग्रंथ बौद्ध धर्म के, सूत्र पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। यहाँ विनय पिटक का क्वेश्चन आया हुआ है आपसे। इन तीनों को ही बोलते हैं त्रिपिटक, इन तीनों को ही बोलते हैं त्रिपिटक। तो एक सवाल आता है त्रिपिटक साहित्य किस धर्म से संबंधित है? आंसर होगा बौद्ध धर्म से। अब यहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं जो ये विनय पिटक है इसका सब्जेक्ट मैटर क्या है। विनय पिटक में जो बताया बौद्ध संघ के नियम बताए गए हैं, रूल्स ऑफ बुद्धिज्म, इसको याद रखेंगे विनय पिटक। और सूत्र पिटक में क्या बताया गया है? सूत्र पिटक में एक्चुअली महात्मा बुद्ध के उपदेशों को बताया गया है इसमें, और इसमें विनय पिटक में जो बौद्ध भिक्षु हुआ करते थे उनकी दिनचर्या, उनके विहारों के नियम, अभिधम्म पिटक में बौद्ध संघ के नियम। नेक्स्ट देखिए, राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि हुआ करते थे बाणभट्ट ने उनकी जीवनी हर्षचरित लिखी है। निम्नलिखित भाषाओं में से किसमें लिखी गई है हर्षचरित? हर्षचरित को लिखा गया है संस्कृत भाषा में, संस्कृत भाषा में लिखा गया है इसको। नेक्स्ट देखिए, कन्नौज पर लंबे समय तक त्रिपक्षीय संघर्ष चला था, किन तीन राजवंशों के बीच में ये चला था? कन्नौज पर सबसे पहले जो एक तरीके से राज करते थे तो हर्षवर्धन राज करते थे कन्नौज के ऊपर। इनकी राजधानी हुआ करती थी हर्षवर्धन की राजधानी कन्नौज, और इसी को लेकर हर्षवर्धन की मृत्यु के बाद में कन्नौज पर अधिकार करने के लिए तीन अलग-अलग वंश थे, गुर्जर प्रतिहार वंश, पाल वंश और राष्ट्र, राष्ट्रकूट वंश। इन तीनों में जो है संघर्ष चलता रहा इसको पाने के लिए। 200 वर्षों तक ये संघर्ष चला और लास्ट में गुर्जर प्रतिहार वंश ने ये संघर्ष जीता और कन्नौज पर अधिकार किया। तो ये गुर्जर प्रतिहार वंश, राष्ट्रकूट, और पाल वंश। तो ऑप्शन बी, गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट और पाल वंश के बीच में। तो ग्रहों के निम्नलिखित समूह जिनके चारों ओर छल्ले पाए जाते हैं, ऐसे कौन से ग्रह हैं जिनके चारों ओर इस तरह के रिंग्स पाए जाते हैं? ये धूल इनको कह सकते हैं हम क्या, धूल के कण, गैसें वगैरह के जो छल्ले होते हैं, रिंग्स हैं, ये कौन कौन से सेट, कौन कौन से प्लैनेट्स के चारों ओर पाए जाते हैं? तो इसमें देखिए शनि, शनि, बृहस्पति और यूरेनस, इनके चारों ओर ये इस तरह के रिंग्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी से चंद्रमा का केवल एक ही भाग दिखाई पड़ता है, ऐसा क्यों? देखिए ऐसा इसलिए होता है, जो चंद्रमा है, चंद्रमा अपना एक चक्कर लगाने में जितना टाइम लेता है, यानी अपने एक्सिस पर जितना टाइम एक चक्कर लगाने में लेता है ये, उतना ही चक्कर ये पृथ्वी का लगाने में लेता है, उतना ही समय पृथ्वी का चक्कर पूरा करने में भी लेता है। लगभग 27 दिन का समय ये लेता है अपनी एक्सिस पर और पृथ्वी की एक्सिस पर, दोनों को एक साथ ही पूरा करता है। डी ऑप्शन देखिए, चंद्रमा पृथ्वी का एक चक्कर पूरा करने में जितना समय लेता है उतना ही अपनी एक्सिस पर भी। नेक्स्ट देखिए, भूपर्पटी वो स्थान है जहाँ से भूकंपीय तरंगों का आरंभ होता है। जो होती हैं अर्थक्वेक वेव्स होती हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? जो भूपर्पटी का वो स्थान जहाँ से भूकंपीय तरंगे निकलना शुरू होती हैं, तो ये होता है उसका अभिकेंद्र। यही सवाल कई बार पूछा हुआ है। वायुमंडल की निम्नलिखित में से कौन सी परत है जहाँ पर हवाई जहाज उड़ाने के लिए सबसे आदर्श जगह है? तो वायुमंडल को अगर आप देखो, ये हमारी पृथ्वी जिस पर आप खड़े हैं, पृथ्वी के ऊपर, पृथ्वी के ऊपर कुछ हाइट पर 8 किलोमीटर अगर आप जाएँगे तो यहाँ देखिए इक्वेटर पर 18 किलोमीटर और 8 किलोमीटर जाएँगे तो आप पोल्स पर, इतनी हाइट पर जो पहली लेयर होती है पृथ्वी के तल से हवा में ऊपर की ओर हाइट पर जो है, ये जो पहली लेयर होती है इसको बोलते हैं क्षोभ मंडल, हम ट्रोपोस्फीयर बोलते हैं। जितनी भी मौसमी घटनाएँ हैं, बारिश है, चाहे बिजली का कड़कना है, जितनी भी प्राकृतिक घटनाएँ हैं वो सारी इसमें होती हैं क्षोभ मंडल में। ये अलग से भी प्रश्न पूछा हुआ है। उसके ऊपर जहाँ पर ये अगला जो लेयर आती है वो है स्ट्रेटोस्फीयर, समताप मंडल। यहाँ पर टेम्परेचर सही रहता है और यहाँ पर भी कोई भी मौसमी घटना नहीं होती है, जिसकी वजह से स्मूथ होता है इन एरोप्लेन्स को यहाँ पर चलाना। तो ये समताप मंडल में चलती हैं। ये कौन सी परत हवाई जहाज उड़ाने के लिए अच्छी होती है? समताप मंडल यानी स्ट्रेटोस्फीयर। सवाल नंबर अगला है, भारतीय न्यायिक व्यवस्था के संदर्भ में अपील, अपील की व्यवस्था का क्या मतलब होता है? इंपॉर्टेंट है, अच्छा आसान प्रश्न है ये। तो भारत की जो न्यायिक व्यवस्था है उसमें अपील का मतलब ये होता है रिक्वेस्ट करना, प्रार्थना करना। किससे रिक्वेस्ट करना? बड़ी कोर्ट से। अगर किसी व्यक्ति को छोटे जो न्यायालय होते हैं, छोटे जो न्यायालय होते हैं उनमें जस्टिस या न्याय नहीं मिल पाता है, तो वो उससे बड़े न्यायालय में यानी उससे उच्च न्यायालय में याचिका डाल सकते हैं। इसी को बोलते हैं अपील। तो किसी व्यक्ति को अगर ऐसा लगता है कि निचली अदालत द्वारा किया गया फैसला सही नहीं है तो उससे ऊपर की अदालत में अपील कर सकता है, रिक्वेस्ट कर सकता है न्याय पाने के लिए। सरकार के कार्यपालिका के अंग से क्या मतलब होता है? देखिए सरकार के जो है तीन अंग है, सरकार के नहीं, यहाँ पर डेमोक्रेसी होगा शब्द। किसी भी डेमोक्रेसी के तीन मुख्य अंग होते हैं। विधायिका, इसको बोलते हैं हम लेजिस्लेचर, लेजिस्लेचर, कार्यपालिका, इसको हम बोलते हैं, इसको बोलते हैं कार्यपालिका को एग्जीक्यूटिव और न्यायपालिका को बोलते हैं जुडिशरी। किसी भी देश में जो कानून है, कोई देश अगर कानूनों और नियमों की सहायता से चलता है, कोई भी देश है वो नियमों और कानूनों से चलता है, उन कानूनों का निर्माण किया जाता है उस देश में विधायिका के द्वारा, संसद के द्वारा, और जो कानून संसद या विधायिका ने बनाए हैं उन कार्य, उन कानूनों को लागू करने का काम होता है सरकार का, जिसे हम कार्यपालिका कहते हैं। तो कार्यपालिका का कार्य क्या होता है? उस देश में उन कानूनों को लागू करना जो संसद ने बनाए हैं। तो इसमें आंसर क्या ढूंढेंगे आप? सिंपल सा आंसर है, यहाँ कानून लागू करने के बाद लागू का जो लोगों का समूह जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने के लिए उत्तरदायी होता है, बिल्कुल ये बात सरकार की ही कर रहा है एक तरीके से। तो गवर्नमेंट या कार्यपालिका क्या है? लोगों का समूह ही तो होती है सरकार जो है। सवाल नंबर नेक्स्ट, संविधान का अनुच्छेद 22 क्या सुनिश्चित करता है? तो आर्टिकल अगर 22 को अगर आप देखें, ये क्या बताता है? गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में दुर्व्यवहार से बचने का अधिकार देता है। ये सिंपल कह सकते हैं, ये क्या है? गिरफ्तारी की दशा में संरक्षण प्रोवाइड करता है हमें article 22, conservation in arrest. Next है देखिए handbook of agriculture. Handbook of agriculture किस, कौन प्रकाशित करता है इसको? इसको करता है भारतीय कृषि, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान। उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव, उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना कहां पर की गई? तो ये इसका आंसर हो जाएगा, देखिए आगरा में की गई थी। उत्तर प्रदेश में प्रथम खेल गांव की स्थापना आगरा में की गई थी। तो आगरा शहर के विकास को लेकर सरकार ने आगरा महायोजना भी तैयार की थी। दो आगरा महायोजना 2021 के नाम से है। सवाल नंबर अगला देखिए, उर्दू को जिस वर्ष उत्तर प्रदेश की भाषा के रूप में सरकारी मान्यता प्रदान की गई थी वो वर्ष कौन सा? उत्तर प्रदेश राजभाषा संशोधन अधिनियम आया था साल 1989 में, इसको याद रखेंगे। साल 1989 में उत्तर भाषा, उत्तर प्रदेश राजभाषा संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ नवासी आया था। इसी वर्ष जो है उर्दू को जो है द्वितीय राजभाषा का दर्जा दिया गया था उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश की प्रथम राजभाषा कौन सी है? तो ये हिंदी और उर्दू दो राजभाषाएं हैं। किसकी? उत्तर प्रदेश की। पहली है हिंदी, दूसरी है उर्दू। क्वेश्चन नंबर अगला है, उत्तर प्रदेश के किस जिले में देश की प्रथम पुलिस संग्रहालय की स्थापना की गई है? इसका आंसर हो जाएगा गाजियाबाद। तो गाजियाबाद में उत्तर प्रदेश देश का पहला जो पुलिस म्यूजियम है उसकी स्थापना की गई। सवाल नंबर अगला है, ग्रीन हाउस गैसों की संकल्पना किसने दी थी? ग्रीन हाउस गैस इफेक्ट का कॉन्सेप्ट किसने दिया था? इंपॉर्टेंट आ सकता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट का जो ये कॉन्सेप्ट था ये दिया गया था जोसेफ फोरियर के द्वारा। जोसेफ फोरियर ने दिया था।
नेक्स्ट देखिए, क्योटो प्रोटोकॉल निम्न में से किससे संबंधित है? एक्चुअली क्योटो प्रोटोकॉल जो है एक अंतर्राष्ट्रीय ट्रीटी है, अंतर्राष्ट्रीय संधि है, जो ग्लोबल वार्मिंग से जैसे कि जो अभी मतलब वैश्विक तापमान जो बढ़ रहा है उसकी वजह से जो जलवायु में परिवर्तन आ रहा है उसको रोकने के लिए इस ट्रीटी को किया गया था। इस संधि में जो शामिल देश हैं उनको ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन कम करने के लिए प्रतिबद्ध किया गया। तो क्लाइमेट चेंज के लिए ऑप्शन सी। तो क्योटो जो है एक शहर है जापान का। क्योटो प्रोटोकॉल जापान में हस्ताक्षर हुए थे इस पर 11 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को और 16 फरवरी 2005 से इसको लागू कर दिया गया था। क्लाइमेट चेंज से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। धान का खेत यानी पैडी फील्ड, कोयले की खनन, पालतू पशु, आर्द्र भूमि। निम्नलिखित में से कौन से ग्रीन हाउस गैसेस के स्रोत होते हैं? तो पैडी फील्ड से मीथेन गैस निकलती है, कोयले की खान से, पाल, पालतू पशुओं से, इन सबसे जो है ये क्या करते हैं, ग्रीन हाउस गैस के एक तरीके से क्या होते हैं, ये ग्रीन हाउस गैस के स्रोत होते हैं। इसको अभी हम एक अगला चैप्टर देखेंगे, उसमें पर्यावरण वाले पर्यावरण वाले प्रैक्टिस सेट में इसको हम करवाएंगे ग्रीन हाउस इफेक्ट को। शुरू से बताएंगे सारे क्वेश्चंस के फॉर्म में इनको किस तरह से यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, कैसे ये कौन-कौन सी गैसेस यहाँ से एमिट होती हैं। चलिए आज का आखिरी क्वेश्चन करते हैं, जलवायु परिवर्तन का कारण क्या होता है, क्लाइमेट चेंज के क्या रीजन है? तो ग्रीन हाउस गैसेस का निकलना, ओजोन परत का कम होना, प्रदूषण, ये तीनों ही कारण होते हैं क्लाइमेट चेंज के। तो इसका आंसर हो जाएगा सभी, ऑप्शन डी इसका आंसर होगा सभी। तो ये रहा हमारा मॉक टेस्ट, सॉरी सफलता प्रैक्टिस सेट, जो आज हमने कंप्लीट 50 क्वेश्चन किए हैं। आई थिंक 50 तो ये नंबर्स में ही है, आपको 50 से ज़्यादा ही क्वेश्चन यहाँ पर हम कवर कर चुके हैं। ये पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अब हम डिस्कस करेंगे, देखिए आज आपका ये आ गया और आज आपके लिए अभी एक आ, भारत के संविधान पर बेस्ड जो हमारा प्रैक्टिस सेट चल रहा है, प्रैक्टिस सेट नंबर 9 आएगा और साथ ही पर्यावरण का आएगा। ये दो और आएंगे आज ही सेम। चलिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much, like and share जरूर कीजिएगा।